हर एक cricketer का यही सपना होता है कि जब वो cricket खेले तो अपने देश को वर्ल्ड चैंपियन बनाए, अपने देश के लिए बेहतरीन परफॉर्म करे, ताकि लोग उस खिलाड़ी को याद रखें। अगर हम ये cricket का गेम देखें तो यहाँ पर आपको दो तरीके के खिलाड़ी मिलेंगे। पहले वो जिनके पास टैलेंट होता है लेकिन उनको मौका नहीं मिल पाता है, और दूसरे वो जिनको मौका मिल जाता है लेकिन वो अपने आप को साबित नहीं कर पाते। हमने ऐसे बहुत से खिलाड़ी देखे जिनको वर्ल्ड कप में मौका मिला लेकिन वो अपने आप को साबित नहीं कर पाए और उसकी वजह से उनका करियर खत्म हो गया। बहुत ही छोटे समय के लिए उन्होंने cricket खेला और उसके बाद वहां से वो छुट्टी ले बैठे। अगर हम बात कर ले पहले खिलाड़ी की तो पहले खिलाड़ी हैं Subramaniam Badrinath. इनकी बात करें तो इंडिया के बेहतरीन बल्लेबाज रहे हैं, रन्स भी मारते थे लेकिन उसके बावजूद ये ज़्यादा लंबे समय तक नहीं टिक पाए। इन्होंने 2 टेस्ट, 7 वनडे और 1 T20 ही खेला है। दूसरे खिलाड़ी की बात करें तो दूसरे खिलाड़ी है दीप दास गुप्ता। भारत के विकेट कीपर भी रह चुके हैं। इनकी बात कर ले तो अक्टूबर 2001 से अप्रैल 2002 तक का इनका करियर रहा है। छोटा सा करियर रहा है जिसमें इन्होंने 2 टेस्ट और 4 वनडे खेले। तीसरे खिलाड़ी की बात करें तो तीसरे खिलाड़ी है naman ojha. Naman ojha को आपने आईपीएल में बहुत देखा है लेकिन इंडिया के लिए उन्होंने बहुत कम मैचेस खेले। इंडिया के लिए सिर्फ उन्होंने 4 मैचेस खेले। उसके अलावा अगर आप देखोगे तो वैसे T20 league जो होती है, आईपीएल हो गई या और कोई दूसरी कंट्री की T20 league हो गई, उसमें वो आपको दिखते हैं लेकिन इंडिया के लिए वो नहीं दिखते। चौथे खिलाड़ी की बात करें तो चौथे खिलाड़ी है aakash chopra. Aakash chopra की बात कर ले तो वो कमेंट्री करते हैं और कमेंट्री ही करते रहेंगे क्योंकि उनके हिसाब से भी उनका करियर अच्छा नहीं रहा था। अगर मैं उनकी बात करूं तो उन्होंने 10 टेस्ट मैच खेले थे, क्योंकि 10 टेस्ट मैच के बाद उनके करियर पे फुल स्टॉप लग गया था, तब वो कमेंट्री करना उन्होंने चालू कर दिया था। पांचवें खिलाड़ी की बात करें तो पांचवें खिलाड़ी है ग्राहम मैन्यू। अगर इनकी बात कर ले तो ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज रहे हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते थे लेकिन उसके बावजूद जो है इनको कहीं ना कहीं मौका नहीं मिल पाया क्योंकि इनके करियर पे भी फुल स्टॉप लग गया था। इन्होंने अपनी कंट्री के लिए 1 टेस्ट और 4 वनडे खेले। तो ये थे हमारे टॉप 5। कमेंट्स में बताएं आपका इनमें से ऐसा कोई खिलाड़ी है जो आपको लगता है कि और लंबे समय तक वो चल सकता था, तो वो हमें ज़रूर बताएं। या इसके अलावा अगर और कोई भी खिलाड़ी हो जो आपको लगता है कि उसको मौका नहीं मिला है लेकिन मौका मिलना चाहिए था, तो वो भी बताएं। साथ साथ हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।